डियर स्टूडेंट, बहुत स्वागत है आपका मिशन इंस्टीट्यूट प्रयागराज में। आजकल हम लोग पढ़ रहे हैं पानी टंकी। पानी टंकी पर आपने अभी तक कुछ वीडियोस देखा होगा और यह भी देखा होगा कि उसके सवाल सोचे कैसे जाते हैं। एकदम वर्क एंड टाइम का कॉन्सेप्ट है, कुछ करना नहीं, यूनिट में बदलना है और फिर थोड़ा सा एक्शन लेना है। अगर आप बस भरोसा और मेहनत दो चीज़ें बना के रखिए, फिर देखिए क्या होता। तो हम लोग बढ़ते हैं अपने सवाल की तरफ और देखते हैं कि सवाल हमारा कैसे हल हो सकता है। चेक करते हैं। सवाल हमारे पास है, दो पाइप, दो और दो पाइप ए और बी अलग अलग क्रमशः किसी टंकी को 60 मिनट और 75 मिनट में भर सकते हैं। टंकी के तली में उसको खाली करने के लिए एक तीसरा पाइप लगा है, तीनों को एक साथ खोला जाए तो टंकी 50 मिनट में भर जाती है। अकेला पाइप सी टंकी को कितने समय में खाली कर सकता है? यानी हमको सी की क्षमता नहीं दी गई, वही निकालना है। हम देख रहे हैं कि ए जो है, ए ए साठ मिनट में भर सकता है, बी पचहत्तर मिनट में भर सकता है, ये भर सकता है। सी खाली करता ये नहीं मालूम कितना समय में खाली करेगा, लेकिन अगर तीनों की वर्किंग एक साथ करा दिया जाए तब ये पचास मिनट में भर जाती है। अब साठ, पचहत्तर और पचास तीनों का एलसीएम आपको लेना पड़ेगा, वो आएगा लगभग तीन सौ। ओके, अब सोचो छह पचे तीस, पचहत्तर चौके तीस और पाँच छह के तीस। विचार कीजिए, ये दोनों मिलकर पाँच चार नौ भर रहे, ये नौ भर रहे और टंकी पानी छः दिख रहा है। जब तीनों मिलकर काम कर रहे हैं तो भर रहे हैं नौ और दिख रहा छः, तीन कहाँ गायब हुआ? जरूर इस सी ने तीन यूनिट गायब किया होगा, यानी सी की क्षमता आ गई तीन यूनिट पानी गिराने की, और तीन सौ यूनिट पानी गिराना है, कितना समय लग जाएगा? सौ मिनट का समय लगेगा और सौ मिनट में पूरी टंकी खाली हो जाएगी। तो कैसा लग रहा है देखिए सवाल है, समझना है, सोचना है। एक नल किसी टंकी को छः घंटे में भर सकता है, जब आधी टंकी भर जाए तो इस प्रकार के तीन नल और खोल दिए जाते हैं, टंकी भरने में कुल कितना समय लगेगा? आओ समझा जाए। आ, एक टंकी ही बना लेते हैं, है ना। चलो एक टंकी बना लेते हैं। ये टंकी ऐसी है जो छः घंटे में पूरी भर जाती है। अगर एक नल इसमें काम करे तो ये छः घंटे में भर जाती है। तो मैं मान लेता हूँ कि पूरी टंकी छः यूनिट की होगी, और इस नल की क्षमता एक यूनिट की है। एक यूनिट के हिसाब से भरता होगा और छः घंटा लगता होगा, छः मिनट में भर जाती है। जब करें आधी भरी जाए हो जाए अच्छा तो आधी भरी होगी कब भरी होगी? जब यह टंकी तीन घंटे इसके ऊपर काम हुआ होगा, क्योंकि छः घंटे पूरा भर सकती है तो तीन घंटे जब भर चुकी होगी तब जाके तीन मिनट पानी भरा होगा। अब करें उसके बाद तीन नल और खोल दिए जाते हैं इसमें। अगर तीन नल और खोल दिए जाएँगे तो आप सोचो कि फिर इनकी क्षमता हो गई चार, और टंकी में पानी कितना भरना है? अभी तीन यूनिट भरना है बस। तो समय आपका कितना लगेगा? तीन यूनिट पानी भरना है और क्षमता हो गई है चार, समय कितना लगेगा? साठ से गुणा करें पैंतालीस मिनट। तो सोचो पहले तीन घंटा लग चुका है और पैंतालीस मिनट और लग जाएगा, टोटल टाइम लग जाएगा तीन घंटा पैंतालीस मिनट और टंकी पूरा भर के तैयार। सवाल देखिए, सवाल का सोल्यूशन देखिए और महसूस कीजिए कि गणित के अंदर कुछ खास नहीं होता है, बस केवल सोचने का मामला है। अगला प्रश्न है, एक पाइप किसी टंकी को छह घंटे में भर सकता है और टंकी को कोई दूसरा पाइप चार घंटे में खाली कर सकता है। ये टंकी पूर्णतः भरी हो और दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो कितने समय में खाली हो जाएगी? विचार कीजिए। ए भर सकता है छह घंटा में और बी खाली कर सकता है चार घंटा में, लघुत्तम हुआ बारह, तो चार तिया बारह और छह दूनी बारह। आप देख सकते हैं इसके भरने की क्षमता है तीन, इसके खाली करने की क्षमता है, सॉरी इसके भरने की क्षमता है दो और खाली करने की क्षमता है तीन। सीधी सी बात है, एक घंटे में क्या हुआ होगा? इन्होंने भरा होगा दो और गिराया होगा तीन, यानी हर घंटे एक यूनिट पानी वो गिरा सकता है। अगर हर घंटे एक यूनिट पानी गिरा सकता है, और आप बताओ सवाल क्या है कि एक पाइप छह घंटे में भर सकता, दूसरा चार घंटे में। यदि भरी हुई टंकी में दोनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए, अगर दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाए तो हुआ क्या होगा? ये भरेगा दो, एक गिराएगा तीन, यानी कि एक यूनिट हर घंटे गायब होगा, एक यूनिट हर घंटे गायब होगा और बारह यूनिट पानी गायब होना है। तो बताओ कितना समय लग जाएगा? बारह घंटे। किसी एक को हम हटा करके यहाँ बारह घंटे लिख देते हैं। देखा आपने, इसका तनाव बिल्कुल नहीं लेना है कि क्या होना है। जब आप अपनी बातें एकदम साफ-साफ जानते हैं तो फिर लगाने में कोई समस्या नहीं है। सीधे-सीधे आपका उत्तर आ गया, बारह घंटे में खाली हो जाएगी। आइए अगले सवाल पर चर्चा करें। अगला प्रश्न आपके पास है कि दो नल किसी टंकी को अलग-अलग दस घंटे और पंद्रह घंटे में भर सकते हैं, वे टंकी को मिलकर कितना समय भरेंगे? देखो जरा, ए भरता है दस घंटे में, बी भरता है पंद्रह घंटे में, दोनों का लघुत्तम आया तीस, पंद्रह दूना तीस, दस तिया तीस, तीन दो पाँच, पाँच से भाग दो तो भैया कितना आ गया? छः घंटे। ये रहा उत्तर आपका। कुल मिला के पाँच दस सेकंड का मामला है। पाँच दस सेकंड में ऐसे छोटे सवाल हल किए जा सकते हैं। आइए अगले सवाल पर चर्चा करें।
अगला प्रश्न आपके पास है, ए, बी और सी किसी टंकी को क्रमशः तीस, छत्तीस और अट्ठाईस घंटे में भर सकते हैं। तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया गया। इस टंकी को पूर्ण रूप से भरने से पहले ए और सी क्रमशः पाँच घंटे और आठ घंटे बंद थे। अच्छा, टंकी पूर्ण रूप से भरने से पहले ए और सी क्रमशः पाँच और आठ घंटे बंद थे, तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा बताओ? पाँच और आठ घंटे बंद थे, आओ समझा जाए। ए बी सी, देखो ए की क्षमता है तीस, बी की क्षमता है छत्तीस और सी की क्षमता है अट्ठाईस। तीनों का सबसे पहले लघुत्तम निकाला जाए। अगर हम लघुत्तम निकालें तो क्या हो सकता है? दो सौ अस्सी, लाओ निकाल लेते हैं। अगर हम तीस और छत्तीस और अट्ठाईस का लघुत्तम निकालें तो हम काट रहे हैं पहले तीन से, तीन धाम तीस, ये हो जाएगा बारह, ये अट्ठाईस नहीं कटा। अब एक बार किससे काट दें? पाँच से काट देते हैं। पाँच दूना दस, अट्ठा बारह नहीं कटा, अट्ठाईस नहीं कटा, दो के पापा मिल गए। अब चार से काट दो, बस इतना ही है। तीन पाँच चौक बीस या साठ और सात या इक्कीस, इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस, बारह सौ साठ, बहुत ज़्यादा है ना। क्या लघुत्तम आया? फिर से चार तीन चार पच्चीस बीस या साठ और सात या इक्कीस, इक्कीस के साठ से गुणा करें, इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस सही है। अब जरा सोचिए कितना समय लग जाएगा। तीन चौक के बारह, बयालीस घंटा लगेगा। वाह, तीस की क्षमता से कितना लग जाएगा? बयालीस। छत्तीस की क्षमता देखा जाए तो छत्तीस की बात करें तो कितना आ जाएगा? तीन तीन नौ चौक छत्तीस, सात पच्चीस पैंतीस घंटा लग जाएगा। और अट्ठाईस के हिसाब से देखा जाए सात चौक अट्ठाईस तो तीन पच्चीस पंद्रह तीन पैंतालीस घंटा लग जाएगा। ठीक है, पैंता ये क्षमता है इनकी, सॉरी ये बयालीस घंटे प्रति घंटे भर सकते हैं, पैंतालीस और ये पाँच। अब इनका कहना यह है कि टंकी को पूरा भरने से पहले ए और सी क्रम से पाँच घंटे और आठ घंटे बंद थे। तो पाँच घंटे बंद थे तब क्या हुआ होगा? तो ऐसा समझ लो कि पाँच घंटे बाद चालू हुए होंगे और ये आठ घंटे बाद चालू हुए होंगे। ऐसे ही सोच लो आप, क्या करना है। अगर ऐसे सोचेंगे तो एक चित्र बना लो आप अच्छे से, और अगर मान लो चित्र ना बनाओ तो एक दूसरा रास्ता भी है कि इनसे पाँच घंटा का काम और इनका आठ घंटे काम इसे हम जोड़ लो, तब भी बन जाएगा। दो रास्ते हैं आपके पास। तो अगर इनका पाँच घंटे का काम देखा जाए तो पाँच घंटा जो बंद थे तो वो बंद करते, अगर मान लो भरते तो कितना भर देते? तो पाँच घंटे में काम इनका देखो पाँच दूनी दस और पाँच चौक बीस एक इक्कीस दो सौ दस, और सी जो है आठ घंटे बंद था तो आठ पच्चीस चालीस और आठ चौक बत्तीस चार छत्तीस तीन सौ साठ। अब दोनों जोड़ दिया जाए तो कितना हो गया? तीन दो पाँच सौ सत्तर देखो जीरो छः एक सात, हाँ ठीक है, पाँच सौ सत्तर, पाँच सौ सत्तर यूनिट और हो गया। अब जरा देखो ये बीच में जो बंद थे अब उसको हमने कैंसिल कर दिया, तो सात छः तेरह एक बारह पाँच सत्रह एक अट्ठारह। अब बताओ इतना यूनिट भरना है और तीनों मिलकर भरेंगे, तीनों मिलकर क्षमता क्या है, पाँच पाँच दस दो बारह हासिल हुआ एक, पाँच तीन आठ आठ चार बारह, एक सौ बाईस। चेक कर लो, पाँच पाँच दस दो बारह एक और पाँच तीन आठ और चार बारह, ठीक है। एक बार जाएगा एक, आठ में दो गया छः और जीरो, बारह पच्चीस साठ, पाँच बार ले जाओ, पाँच दूना दस, बारह पच्चीस साठ एक इकसठ, पंद्रह घंटे टोटल लगेंगे। यानी अगर बीच बीच में इनको बंद कर दिया जाए, इनको पाँच घंटे बंद किया गया था, इनको आठ घंटे, तो मैंने क्या किया, इनको बंद नहीं करने दिया, इनकी पानी को कहीं और टंकी में भर लिया, तो हमें पता चल गया हमें अब बारह सौ साठ तो भरना ही था, लेकिन पाँच सौ सत्तर और भी भरना, अब एक साथ चला दिया। इससे क्या होता है, हमें डायग्राम नहीं बनाना होता और हमारा उत्तर आराम से बन जाता है। आइए अगले सवाल को ध्यान से देखें, कुछ बड़ा साइज का सवाल दिख रहा है, आइए समझते हैं। स्वतंत्र रूप से खुले रहे, स्वतंत्र कैसे लिखा हुआ, वाह, पाइप पी और एफ ए, हाँ क्यू मान लिया जाए, क्यू, पाइप पी और क्यू पूरी तरह से खाली टंकी को 24 मिनट और 36 मिनट में भर सकते हैं। पाइप आर पूरी तरह से भरी हुई टंकी को 30 मिनट में खाली कर सकता है। प्रारंभ में तीनों पाइप पी क्यू आर एक साथ खोले जाते हैं। कितने मिनट बाद पाइप क्यू को बंद कर दिया जाए ताकि टंकी एक घंटे में भर जाए? एक घंटे में हम भर देना चाहते हैं। एक घंटे में भरने के लिए हमको कितने मिनट पहले उसे बंद करना है, यह बात ध्यान से समझना। तो चो कितने मिनट पहले, आओ तीनों की क्षमता पहले निकालते हैं। ये है पी, ये है क्यू, ये है आर, ये है 24, टंकी को क्रम से 24 और 36 मिनट भर सकते हैं। ये 24 मिनट में 36 मिनट भर सकते हैं। और ये आर जो है 30 मिनट में खाली कर सकता है, खाली करने वाला, ये दोनों भरने वाले। लघुत्तम बताएं, 180 नहीं, 8 तो 120 नहीं, आओ निकाल ही लेते हैं। 24, 36 और 30, छः से काटते हैं, छः चौक चौबीस, छः पच्चीस तीस, छः छः छत्तीस, दो से और काट दीजिए बस। छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, पच्चीस चौबीस, बारह छत्तीस, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ लघुत्तम आया। अगर तीन सौ साठ लघुत्तम आया यानी हमको तीन सौ साठ भरना है, तो तीन से भाग दो तो कितना आ जाएगा बारह, इनको भाग दो तो दस, इनको भाग दो तो पी चौबीस, तो कितना आ जाएगा भैया पाँच।
चौबीस से करेंगे चौबीस इक्के चौबीस और चौबीस पच्चीस, पंद्रह पंद्रह चौके साठ, ठीक है, पंद्रह आ गया। अब जरा सोचो, ये भरते हैं पंद्रह, ये भरते हैं दस, पंद्रह दस पच्चीस, और पच्चीस भरते हैं और ये कितना गिरा देगा बारह, पच्चीस में से बारह गिरा देगा तो तेरह की क्षमता से भरेंगे, हर यूनिट में तेरह की क्षमता से भरेंगे। तो हम यह मान लेते हैं एक घंटा मैंने साठ मिनट में हमको भरना है, तो ये मान लेता हूं कि तेरह की क्षमता से एक्स मिनट तक भरा गया, उसके बाद इनको बंद कर दिया गया, तो फिर पच्चीस की क्षमता से साठ माइनस एक्स मिनट तक भरा गया, उसके बाद टंकी तीन सौ साठ भर गई। देखो ध्यान से, हमने एक सवाल था कि क्यू को कितने मिनट बाद पाइप क्यू को बंद कर दिया, तो मैंने मान लिया एक्स मिनट बाद बंद कर दिया जाए, तो एक्स मिनट तक तो रहेंगे, एक्स मिनट तक रहेंगे तो तेरह की क्षमता से एक्स मिनट तक काम करेंगे, उसके बाद जब, जब ये बंद हो जाएंगे तो ये पच्चीस की क्षमता भरने लगेंगे और तब टंकी हमारी भर जाएगी। और हल करें, तेरह एक्स और प्लस जीरो, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ और फिर माइनस पच्चीस एक्स बराबर तीन सौ साठ। अब तेरह में से पच्चीस एक्स घटाओ तो माइनस बारह एक्स आ जाएगा और बराबर ये पंद्रह सौ उधर जाएगा तो माइनस में क्या आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा, घटाओ भैया तीन सौ साठ को तो जीरो और दस में से छः घटाओ चार, हम पंद्रह सौ में से तीन सौ साठ घटा रहे हैं, अब चौदह में से तीन घटाओ तो ग्यारह, दोनों माइनस कर गए, एक्स की वैल्यू आ गई बारह नवा एक सौ आठ, हम्म और छः, फिर बारह पच्चीस साठ। ये क्या हो गया? हा हा हा, ये कैसे हो सकता है, गलत बात, कुछ गड़बड़ हो गया। देखो ये कैसे, जब साठ मिनट में पूरी टंकी भरनी है, बताओ तेरह की क्षमता से एक मिनट तक भरा, फिर पच्चीस क्षमता से साठ माइनस एक मिनट तक भरा, और उसके बाद तब टंकी भर गई। तो देखो तेरह गुणे एक्स तेरह एक्स, पच्चीस गुणा साठ किया तो इतना, और माइनस पच्चीस एक्स और बराबर तीन सौ साठ, ठीक है। अब तेरह एक्स माइनस पच्चीस एक्स करेंगे तो माइनस बारह एक्स आ गया, ठीक है। और ये वैल्यू जब वहाँ जाएगी तो माइनस में आ जाएगी, तो माइनस में आ जाएगी, कितना हो जाएगी बताओ भाई, पंद्रह सौ में से तीन सौ साठ माइनस किया जाए, जीरो, दस में छः गया चार, अच्छा दस में छः गया चार, ठीक है। और यहाँ बचेगा चार में तीन गया एक और एक, ग्यारह चालीस ही तो आया था यार, बताओ। लेकिन समस्या क्या आ गई है, समस्या ये आई है कि x की वैल्यू जो आ रही है तो बारह नवा एक सौ आठ हो जा रहा, और छः चौदह बारह पच्चीस साठ, एक्स बराबर तो पंचानवे हो रहा है, और पंचानवे साठ तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पैंतीस मिनट आ जाएगा, गलत हो जाएगा, कुछ मिस्टेक पहले से है। आओ समझते हैं।
कितने मिनट पहले ए को बंद कर दिया जाए? तो मैंने सोचा है और 60 मिनट में हमको भरना है, ये मिनट मिनट का मामला है, ठीक है। एक बार हटा दिया जाए सबको, एक बार हटा दिया जाए, चीज़ें सब कुछ ऐसी हैं, हो सकता सवाल के अंदर ही कोई मिस्टेक हो, एक बार चेक कर लिया जाए। देखो ये भरते हैं पंद्रह, ये भरते हैं दस, ठीक है, पच्चीस भरते हैं और ये करते हैं खाली बारह। इसका मतलब होता है कि जब एक साथ चालू होंगे तो तेरह की क्षमता से काम कर पाएंगे। अब तेरह की क्षमता से तीन सौ साठ को भरने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है, तेरह की क्षमता से भर रहे हैं, लेकिन कुछ मिनट पहले इसको बंद कर दिया जाएगा और अगर ये बंद कर दिया जाएगा तो ये लोग पच्चीस क्षमता से भरने लगेंगे। तो हमने यह मान लिया कि मान लो ये तेरह की क्षमता से काम कर रहे हैं और एक्स मिनट तक काम किए होंगे, कुल हमको साठ मिनट में टंकी भरना, करें एक घंटे में टंकी भरना, तो एक घंटे में भरना है तो देखो पच्चीस में से बारह घटाओ तेरह, तेरह की क्षमता से इन्होंने एक्स मिनट तक काम किया तो तेरह एक्स टंकी भर गई होगी पक्का। उसके बाद क्या हुआ होगा, प्लस अब ये साहब बंद कर दिए गए। जब क्यू आर को बंद कर दिया, किसको बंद किया गया, क्यू को बंद कर दिया। ओहो, यही गलती हो रही थी, देख रहे हो, क्यू को बंद कर दिया जाए, इसीलिए नहीं हो रहा। जब क्यू को बंद कर देंगे साहब तो दस कम हो गया। अब ये पंद्रह भर रहे हैं, बारह गिराने लगे, तो तीन की क्षमता आ गई है। सॉरी, देख लो गलती क्या हो रही है। क्यू को बंद करने के लिए कहा गया, हम आर बंद कर रहे हैं बार बार, इसलिए नहीं हो रहा था। अब पंद्रह ये भर रहा है, ये बारह गिरा रहा, तीन क्षमता हो गई, तो तीन क्षमता से कै मिनट, साठ माइनस एक मिनट तक और भरा गया और उसके बाद तब जाकर के तीन सौ साठ यूनिट भर गई। अब देखो आराम से आ गया, तेरह एक्स प्लस तीन छक्के अट्ठारह, एक सौ अस्सी और माइनस तीन एक्स बराबर तीन सौ साठ। अब तेरह में से तीन घटाओगे दस एक्स आ जाएगा और एक सौ अस्सी उधर जाएगा तो एक सौ अस्सी बचेगा। कितने आराम से अट्ठारह मिनट आ गया, देख रहे हो आप, अट्ठारह मिनट कितने आराम से आ गया। हाँ, हम देख रहे हैं आर, है ना। तो ये होती है भूल, कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप बहुत सारे सवाल लगा रहे होते हैं किसी सवाल में ऐसी समस्या बनती है। आओ देखें अगले सवाल को। ए और बी किसी टंकी को 16 और 24 घंटे में भर सकते हैं, पाइप सी भरी टंकी को 40 घंटे में खाली कर सकता है। तीनों पाइप एक साथ खोले जाते हैं, लेकिन 10 घंटे बाद पाइप ए को बंद कर दिया। ध्यान रहे पाइप ए को बंद करना है, अब की बार गड़बड़ी ना हो जाए, ठीक है। तो टंकी का शेष भाग भरने में कितना समय लगेगा, देखो ये ए है, ये भरते हैं 16 घंटे में, ये बी है, ये भरते हैं 24 घंटे में, और सी है, ये खाली करते हैं कितना, 40 घंटे में। लघुत्तम निकाला जाए 240, आओ समझते हैं, 240 लघुत्तम लेते हैं। सोलह इक्कीस सोलह, चार बीस, चार आठ, सोलह पचासी, चौबीस ढाई में दो सौ चालीस और चालीस छक्का दो सौ चालीस, ठीक।
यहाँ तक बस सही है। फिर क्या तीनों को एक साथ खोल दिया और दस घंटे बाद ए को बंद कर दिया। तो दस घंटे तक तीनों काम कराओ। अगर दस घंटे तक आप काम करा दिए तो पंद्रह दस पच्चीस भरे थे और छः गिराया था, यानी उन्नीस की क्षमता से भरे थे। बोलो, पच्चीस में से छः घटाओ, उन्नीस उन्नीस की क्षमता से दस घंटे तक भरा गया, एक सौ नब्बे भर दिया गया होगा। अगर एक सौ नब्बे भर दिया गया होगा तो बचा कितना? चौदह में से नौ गया पाँच, पचास भरा हुआ। बताओ, पचास हमारे पास बचा हुआ भरने को। अब करें ए को बंद कर देंगे। जब ए को बंद कर देंगे तो ये साहब दस भरेंगे और छः गिराएँगे ये। बताओ, ये दस भरेंगे और छः गिराएँगे, यानी चार के हिसाब से भरा जाएगा। अब बताओ, चार के हिसाब से भरा जाएगा और पचास को भरना है, कितना आ जाएगा? पच्चीस बटा दो, यानी साढ़े बारह। साढ़े बारह भैया मिनट घंटे और लग जाएँगे, साढ़े बारह घंटे में काम हो जाएगा। देखो कितने आराम से आपका प्रश्न बन गया। ये ध्यान रहे कि किसको बंद करना, किसको नहीं बंद करना। लिखा है पाइप ए और बी एक टंकी को सोलह चौबीस घंटे में, अच्छा सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया गया। आओ आगे बढ़े, आगे बढ़ते अगला सवाल को। पाइप ए एक खाली टैंक को छह घंटे में भर सकता है, पाइप बी आठ घंटे में भर सकता है। दोनों पाइप एक साथ खुल जाए और दो घंटे बाद पाइप ए को बंद कर दिया जाए। एकदम लगभग लगभग वही सवाल है, आओ समझते हैं। ए भर सकता है छह घंटे में और बी भर सकता है आठ घंटे में, दोनों एक साथ खोल दिए गए। अच्छा, तो छः आठ का लघुत्तम कितना होता भाई? चौबीस, आठ तिया चौबीस और छः चौक चौबीस। तो दोनों को एक साथ खोल दिया गया और खोलने के दो घंटे बाद क्या हुआ है, ए को बंद कर दिया। तो दो घंटे तक लोग काम कितना किए होंगे, चार तीन सात, सात दूनी चौदह, चौदह काम किया होगा, अभी दस बचा होगा। अब दस को भरने में तीन की क्षमता से कितना टाइम लगेगा, तीन से आप इसको भाग देंगे, तीन तिया नौ, तीन सही एक बटा तीन घंटे लग जाएँगे इसको भरने में। कितना लगेंगे, तीन सही एक बटा तीन घंटे लग जाएँगे। जो खाली जो बचा हुआ है ना, खाली इतना ही बचा था। अगला प्रश्न देखिए, लिखा तीन नलियाँ ए बी सी एक टंकी को छः नौ और बारह घंटे में भर सकती हैं। बी तथा सी को आधा आधा घंटे को आधा घंटे तक खोलने के बाद ए को भी खोल दिया जाता है। अच्छा, तदनुसार उन तीनों नलियों को शेष भाग भरने में कितना समय लगे, आधा आधा घंटे बोल रहे हैं। तो चलो ए बी सी छः नौ बारह, ए बी सी छः नौ बारह लघुत्तम छत्तीस, बारह तिया छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, छः छः के छत्तीस। ये जो है भर सकते हैं, सारे लोग भरते हैं। आप कहें बी और सी को आधा आधा घंटा तक खोला गया, भैया आधा आधा घंटा खोला जाएगा तो आधा घंटा में कितना भरेंगे, दो भर पाएँगे भाई, एक घंटे में चार भर पाते हैं और ये एक घंटे में तीन भर पाते हैं, तो दोनों आधा आधा घंटे में कितना भर पाएँगे, ये दो भरेंगे, ये डेढ़ भरेंगे, साढ़े तीन भर देंगे। अगर साढ़े तीन इसमें से घटा ही दिया जाए, बताओ तो कितना हो जाएगा? छत्तीस में से तीन घटाओ, तैंतीस, यानी बत्तीस दशमलव पाँच बचेगा। बत्तीस दशमलव पाँच बचेगा। अब कह रहे हैं तीनों नलियों को शेष भाग भरने में कितना टाइम लगेगा? छः चार दस तीन तेरह की क्षमता से लोग भरेंगे। तेरह की क्षमता से भर के चलो दिखाया जाए। तो अगर हम एक ज़ीरो बढ़ा दें तो दशमलव चला जाएगा और पाँच से काट देते हैं। पाँच छः के तीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच छः के तीस, तेरह से काटो, तेरह पच्चीस पैंसठ, तेरह दूनी छब्बीस, ढाई घंटा लग जाएगा। कितना लग जाएगा भाई? ढाई घंटे। ढाई घंटे में शेष भाग आराम से भर जाएगा, कोई समस्या नहीं आने वाली। आइए अगला सवाल देखते हैं। देखो थोड़ा साइज़ के बड़े, टंकी के सवाल जो होते हैं, देखने में थोड़ा सा बड़े रखे जाते हैं, इससे थोड़ा सा दहशत बनी रहे, लेकिन होता कुछ खास नहीं। टंकी एक टंकी को दो नलियाँ ए और बी क्रमशः बीस और तीस मिनटों में भर सकते हैं। खाली टंकी को भरने से पहले दोनों नलियाँ खोल दी जाती हैं, फिर कुछ समय बाद ए को बंद कर दिया जाता है। इस प्रकार वह टंकी अट्ठारह मिनट में भर जाती है। तदनुसार ए को कितने मिनटों के बाद बंद कर दिया गया? अच्छा तो ए और बी बीस और तीस मिनट में भर सकते हैं। अच्छा ए है और ये बी है, ये बीस है, ये तीस है, ये साठ है, ये दो है, ये तीन है। इतना काम पहले कर लेना चाहिए। जैसे सवाल आए तैसे इतना काम पहले कर लो। फिर क्या कर रहे हैं, कुछ समय बाद ए को बंद कर दिया जाएगा, ए को बंद, और फिर कह रहे हैं इस पर टंकी अट्ठारह मिनट में भर जाएगी। अच्छा बताओ, ए मिनट ए को बंद कर दिया जाएगा, उसके बाद अट्ठारह मिनट में भरेगी ना? नहीं, पूरी टंकी, इस प्रकार वह टंकी अट्ठारह मिनट में भर जाएगी। इसका मतलब बी को नहीं बंद किया जाएगा। इसका यह भी मतलब हुआ कि बी से अट्ठारह मिनट काम लिया जाएगा, यानी अट्ठारह दूनी छत्तीस काम तो खाली बी ही करेगा, तो बचेगा कितना? चौबीस। और ए से कहा जाए भाई तुम ऐसा करो, तुम्हारे लिए खाली चौबीस काम है, तीन आठ चौबीस, आठ यूनिट काम, आठ घंटे काम करो चले जाओ। अब मिनट, आठ मिनट खाली काम करो। ए का काम है खाली आठ मिनट तक काम करे। देखो ना, ए को कितने समय में के बाद बंद कर दिया गया, तो ए को आठ मिनट बाद बंद कर दिया गया। क्यों? फिर से देख लो, कह रहे हैं टंकी को हमें अट्ठारह मिनट में भरना है और ए को बंद करना है, यानी बी को नहीं बंद करना है, बी को नहीं बंद करना है यानी बी से अट्ठारह मिनट काम लेना है। तो दो की क्षमता से अट्ठारह मिनट में अठारह दूनी छत्तीस काम कर देंगे, चौबीस बचेगा, चौबीस को खाली ए को भर के भाग जाना है, ए भरेगा तीन की क्षमता से, तीन क्षमता से चौबीस भरने में उसको लगेंगे आठ मिनट, आठ मिनट बाद बेचारा चला जाएगा, यही क्षमता। और देखा जाए एक्स और वाई किसी टंकी को चौबीस और बत्तीस मिनट भर सकते, तदनुसार दोनों नलिका एक साथ खोल दी गई, तो वाई को कितने मिनट बाद बंद कर दिया जाए तो ये टंकी अठारह मिनट भर जाए। सेम कहानी है, एकदम सेम कहानी है। देखो ये एक्स है चौबीस मिनट में भरता है, ये वाई है ये बत्तीस मिनट में भरता है। बत्तीस दूना चौसठ, छियानवे, छियानवे लघुत्तम आए, बत्तीस तिया छियानवे, चौबीस चौका छियानवे। अब फिर क्या हुआ, कौन बंद करना, वाई को कितने मिनट बाद बंद कर दिया जाए। हमें वाई को बंद करना, अठारह मिनट में टंकी भरना। अगर वाई को बंद करना यानी ए को नहीं बंद करना एक्स को, और अठारह चौक बहत्तर तो इससे भरवाना ही भरवाना। अठारह चौक बहत्तर ये साहब भर देंगे, अगर बहत्तर ये भर देंगे, छः में से दो घटा चार और नौ में से सात गया दो, इनसे खाली भरना है तीन आठ चौबीस, खाली आठ मिनट काम करें और जाएं। वाई क्या करेंगे, खाली आठ मिनट तक काम करेंगे और चले जाएंगे, बस काम खत्म हो गया। इतना छोटा सा काम है। आओ समझते हैं अगले सवाल को। अगला प्रश्न है कि दो नलियां P तथा Q, ये Q है एक टंकी क्रम से बारह और पंद्रह मिनट भर सकती हैं, दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद पहली नली को बंद कर दिया जाए, टंकी भरने में कितना समय लगेगा? आओ समझते हैं। देखो पी है, ये जो है बारह मिनट में भरती है और क्यू जो है पंद्रह मिनट में भरता है, तीनों को दोनों का लघुत्तम साठ हो जाएगा और पंद्रह चौके साठ और बारह पच्चीस साठ दोनों की क्षमता आ गई नौ। कह रहे हैं दोनों के साथ खुला है, तीन मिनट बाद पहली नली को बंद कर दिया, तीन मिनट बाद। तीन मिनट तक इनसे काम कराना, पाँच चार नौ नौ तीन सत्ताईस यूनिट काम कराना, बचेगा कितना तैंतीस। उसके बाद आपको पहली नली को बंद कर देना है तो चार से भरना और चार से इसको भरोगे चार आठे बत्तीस, आठ से एक बटा चार, कितना भरेगा? आठ से एक बटा चार मिनट। आप देख सकते हो कितना समय लगता है। एक सवाल लगाने में आपको समय लगेगा तो बहुत कम लगेगा, है? थोड़ा सा बस खाली बेसिक अपना तैयार कर लीजिए, लघुत्तम निकालना, यूनिट से भाग देना, बस और ख़त्म है। ऐसा सवाल एकदम आपको खेलते हुए चलेंगे इसमें। दो नलियां ए और बी टंकी को छः और आठ घंटे चार घंटे में भर सकती हैं। यदि उन्हें हर घंटे के बाद बारी बारी के साथ खोला जाए और नल ए को पहले खोला जाए तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा? ए देखो छः में भर सकता है, बी चार में भर सकता है, चार छः का लघुत्तम बारह होता है, चार तीन बारह, छः दूनी बारह। अब ध्यान से देखो, पहले ए खोला गया, दो भरेगा, फिर बी खोला गया, तीन भरेगा, दो घंटे के अंदर पाँच भरेगा, पाँच का पहाड़ा पढ़ो कि दस हो जाए, पाँच दूनी दस, यानी दो राउंड काम कराने के बाद, दो राउंड यानी होता है चार घंटे, घंटा है ना, चार घंटे बाद, चार घंटे में हमारे पास दस यूनिट भर चुका है और शेष बचा होगा हमारे पास दो। अगर शेष बचा होगा दो, और ये देखो साहब आएंगे पाँचवें घंटे में, पाँचवें घंटे में आएंगे, ए आएंगे और पूरा भर देंगे और कुल पाँच घंटे लग जाएंगे, बात खत्म, कोई फ्रैक्शन नहीं बना, सीधा सीधा उत्तर आपके पास। ओके, अगला प्रश्न आपके पास ये रहा, पढ़िए। एक खाली टंक ए द्वारा चार घंटे तथा पाइप बी द्वारा चाहे छह घंटे में भरा जा सकता है। दोनों को पहले ए आराम करके बाई बाई खोला जाए तो वही है चार और छह घंटे वाला हिसाब किताब ना, वही तो है। तो लेकिन इसमें क्या कहा, ए से शुरू किया, देखो फिर से देख लो भाई, ए चार घंटे में और बी छः घंटे में भर सकता है, छः चार का लघुत्तम बारह, छः दूनी बारह, चार तीन बारह, ठीक है। उसके बाद क्या किया, दोनों को ए से आराम करके बारी बारी खोला गया, पहले एक घंटे में तीन, दूसरे घंटे में दो, तीन दो पाँच, पाँच दो दस, चार घंटे हो ही गया। चार घंटे में देखो, चार घंटे में कितना भर दिया, दस, चार घंटे में दस भर दिया, शेष बचा है दो। अगर शेष बचा है दो और तब आए हैं ए, ए आएंगे तो तीन चार करना चाहेंगे और दो ही है तो चार सही दो बटा तीन घंटे लग जाएंगे। कितना लग जाएगा, चार सही तीन बटा दो घंटे लग जाएंगे। देख रहे हो। अगला प्रश्न आपके पास यह रहा, ए बी और सी तीन पाइप कोई टंकी छः चार घंटे में भरती है। पाइप सी बी की तुलना में डेढ़ गुना तेज है और बी ए की तुलना में तीन गुना तेज है। अकेले पाइप ए टंकियों को कितना समय में भर देगा? बहुत अच्छा सवाल है। अच्छा क्यों है, आओ देखते हैं। कह रहे हैं ए जो है आ, नहीं, पाइप सी जो है बी की तुलना में डेढ़ गुना तेज है, डेढ़ गुना है, और जो बी है वो ए की तुलना में तीन गुना तेज है। तो अगर हम इसको दो मान लें, तो ये दो तिया छः है और छः डेढ़ नौ है। समझते चलो, हमने क्या एक क्यों नहीं माना, हम जान रहे थे दशमलव में आ जाएगा। और देखें, कह रहे पाइप सी जो है बी से डेढ़ गुना तेज है और तो पाइप बी है ए से तीन गुना तेज, ठीक है। अब तीनों पाइप मिल करके चार घंटे में भर देते हैं। भाई देखो ये इनकी क्षमताएं हैं, तो क्षमता है तो छः दो आठ और नौ सत्रह, सत्रह यूनिट क्षमता से लोग काम करते हैं तो चार घंटे में भर देते हैं ये पूरा पूरा टंकी। अब करें ए उसे अकेले भरे तो कितना देर लगेगा, अगर ए अकेले भरेगा भाई तो चौंतीस लगना चाहिए। देखो चौंतीस क्यों, क्योंकि दो दूना चार, सत्ता दूनी चौंतीस। तो इनकी हमने क्षमता निकाल लिया, फिर करना हमारे लिए बहुत आसान हो गया। आइए अगला प्रश्न देखें। अलग अलग समय पर चालू किए जाने पर टंकी को भरने में ए पाइप बी की तुलना में पाँच घंटे कम समय लेता और एक साथ चालू किए जाने पर टंकी छः घंटे में भर जाती है। पाइप ए अकेले चालू किया जाए वह कितने समय में भर देगा? देखो पाइप ए पाइप बी की तुलना में पाँच घंटे कम समय लेता है। देखो ये ए है, ये बी है, मान लो एक्स घंटा लेता है तो एक्स माइनस पाँच घंटा लेता है और दोनों मिलकर काम करते तो छः घंटे में हो सकता है। याद करो वर्क एंड टाइम में ऐसा सवाल आ चुका है। तो दस पंद्रह आता भैया, ये दस है ये पंद्रह है। तो किसके बारे में पूछा गया है? अकेले ए अगर काम करे तो दस घंटे में काम कर देगा। देखो अगर आप लगाना चाहें तो लाओ लगवा के दिखा देता हूँ। देखो ए का एक घंटे का काम होगा एक बटा एक्स माइनस पाँच, बी का एक घंटे का काम होगा एक बटा एक्स और दोनों का एक घंटे का काम होगा क्या, दोनों के एक घंटे का काम होगा एक बटा छः। इसी को हल करना तो ये बनता है एक द्विघात समीकरण और द्विघात समीकरण जब आप कहेंगे तब आपका उत्तर बन जाएगा भैया दस घंटे। आइए अगले सवाल पर चर्चा करें। अगला प्रश्न आपके पास है कि एक पाइप एक टैंक को छह घंटे में भर सकता है, तल में रिसाव के कारण वह सात घंटे में भरता है। अब जब टैंक पूरा भरा हो तो रिसाव के कारण कितना समय में वो खाली हो जाएगा बताओ। ए भरता है छह घंटे में और ए भरता रहे और बी उसे खाली करता रहे तब लगेगा सात घंटा छह सत्ते बयालीस और सात छह बयालीस छह सत्ते बयालीस। देख लो इनकी क्षमता सात है और रिसाव कारण क्षमता छह है, रिसाव की क्षमता वन आ गई और वन क्षमता से अगर इसको खाली किया जाए तो कई घंटा लग जाएगा, बयालीस घंटे में टंकी पूरी तरह खाली हो जाएगी। सवाल आप देख लो, वर्किंग देख लो, कितना सारा छोटा सा काम है और आपका उत्तर आ चुका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक टंकी सामान्यतः आठ घंटे में भर जाती है लेकिन उसकी तले में छेद होने के कारण उसे भरने में दो घंटे ज़्यादा लगते हैं। तदनुसार अगर टंकी पूरी भरी हो तो छेद रिसाव कारण वो कितना समय में खाली हो जाएगा। सेम सवाल है। देखो ए भरता है मान लो आठ घंटे में और ए भरता रहे और बी खाली करता रहे तब लगता है दस घंटे, हाँ दो घंटे ज़्यादा लगते। तो बताओ दस आठ का लघुत्तम कितना होगा, चालीस, दस चौके चालीस और आठ पच्चीस चालीस। देख लो ये पाँच भरने की क्षमता हो चार भरा जा रहा है यानी उसकी क्षमता एक है और एक क्षमता से खाली करेंगे तो भैया आठ चालीस घंटे लग जाएंगे पूरी टंकी खाली करने में। देखो रिसाव के कारण उसको खाली होने में कितना समय लग जाएगा, कितने आसानी से उत्तर चालीस घंटे आ गया। और इस तरह से आप देख रहे हैं कि आपका आखिरी प्रश्न आ गया। आखिरी प्रश्न क्या कह रहा है देखो, एक नल किसी टैंक को भरने में इसके रिसाव जो नल के अंतर प्रवाह के आधे के समतुल्य है के कारण 36 घंटे का अतिरिक्त समय लेता है। नल का अंतर प्रवाह टैंक को कितने घंटे में भर सकता है? सवाल बहुत मज़ेदार है। एक नल किसी टैंक को भरने में इसके रिसाव जो नल के अंतर्वाह के आधे के समतुल्य है। अच्छा, आधे के समतुल्य का मतलब होता है कि ये धर दस अगर भर सकता है तो पाँच खाली कर सकता है, हाँ? अब कह रहे हैं कि इसके कारण छत्तीस घंटे का अतिरिक्त समय लगता, छत्तीस घंटे का, बाप रे। अब कह रहे हैं कि बताओ अंतर प्रवाह नल को कितने समय में भर सकता। अगर हम मान लें ए भरने वाला है उसकी क्षमता दो मान लें और बी खाली करने वाला है उसकी क्षमता एक मान लें। बोलो, अगर क्षमता खाली कर दें तो अब आप देख लो ये दो भर रहे हैं और एक खाली कर, एक क्षमता हो गया। अगर मान लो छत्तीस घंटे अतिरिक्त समय लगता है, यानी एक से छत्तीस अगर माना जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये दो से भर रहे हैं तो कितना समय लगना चाहिए? बहत्तर, बहत्तर यूनिट की टंकी होनी चाहिए, छत्तीस दूना बहत्तर। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखो अगर मान लो बी होता ही नहीं तो ए को भरने में इसे छत्तीस घंटे लगते, लेकिन जब दोनों एक साथ काम कर रहे हैं तो देखो एक क्षमता से काम होगा और बहत्तर लगेगा। पहले छत्तीस लगता था, बहत्तर लग रहा। करें नल के अंतर प्रवाह टैंक को कितने समय में भर सकता है? देखो अब दो क्षमता से इसको भरेंगे तो छत्तीस घंटे लग जाएंगे। एक बार फिर से देख लो, मजेदार सवाल ये है, ये कह रहे हैं कि जो खाली करने वाली क्षमता है वो भरने वाले से आधी है, ठीक। तो मैंने इसके भरने वाले की दो क्षमता मान लिया, इसको एक क्षमता मान लिया। अब दोनों का अंतर एक है और एक के बराबर छत्तीस का है, तो मैंने टोटल को बहत्तर मान लिया इसलिए ना। अगर बहत्तर मान लिया तो फायदा क्या मिला कि अगर ये खाली ये भरता दो वाला तो छत्तीस मिनट लगता उसको भरने में, छत्तीस मिनट है घंटा घंटा है। लेकिन अगर दोनों मिलकर काम करें तो बहत्तर घंटे लगेंगे। पहले छत्तीस लगता था, बहत्तर लग रहा, इसलिए देखो छत्तीस ज़्यादा लग रहा। तो हम कहेंगे हमारा यह सवाल कंप्लीट हो गया। तो आप देख सकते हैं सवाल कैसा है, कितना इंटरेस्टिंग है, लगाना कुछ नहीं है, खाली थोड़ा सा आप एकाग्रचित बने रहिए, बस अपने आप उत्तर बनता चला जाए। ज़रूर आप कमेंट करिए। अगर मान लीजिए आपको इसमें कोई सवाल को समझने में समस्या आती है तो आप हमें बता देंगे, तो नेक्स्ट वीडियो हमें देखेंगे कि आपकी क्या समस्या है, जरूर चर्चा करेंगे। हम आपके लिए आते हैं, आप इसको देखिए, एंजॉय कीजिए, मस्त रहिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.